अब मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ पत्रस जो परमेश्वर से दूर हो चुका था, इंकार कर चुका था और उसको ब्लेसिंग में लेके आने के लिए परमेश्वर ने किस तरीके का अपयोग किया जियाद रखो, अगर आप 10 साल भी अपनी आशिष का इंतजार करते रहेंगे, तो इंतजार करते ही रहेंगे, वो आशिष आपके पास नहीं आए मुझे ऐसी बुद्धी चाहिए, कि मैं ये प्रजा का न्याय कर सकूँ, परमेश्वर ने का तुन्हें बुद्धी मांगी, लेकिन मैं तुम्हें धन भी दूँगा, एश्वरे भी दूँगा, जो आज तक मैंने किसी को ने दिया, क्यों? क्योंकि उसका बाब दाऊद जो था, अपनी लाइफ का सारा परसनल गोल्ड परमेश्वर को दे चुका था, बीज भो चुका था, और परमेश्वर ने का तुन्हें अब तक इतिहास का सबसे बड़ा बीज मुझे दिया है, मैं तुझे इतिहास का अब तक सबसे अमीराद नहीं करूंगा, अपने आप कुछ नहीं होता, अपने आप कुछ नहीं होता, आज लोग ऐसे हैं जो फाइनेंशल प्रार्थ नहीं करते रहते बैठ कर, परमेशर कब मेरी नौक्रिड लगेगी, परमेशर कब मेरी ये होगा, परमेशर कब ऐसा होगा, और सब कुछ परमेशर ने आपके हाथों में दिया हुआ हालेलुया मैंने नाइजिरिया में होना और वहाँ पर मैंने अपने एक-एक कत्रे को बो देना और वापसी मैंने अपने टीम को फोन करना मैंने का कितने टेंट है हमारे पास हमारे पास जी 400 टेंट है, हमारे पास 300 टेंट है अच्छा, टवल कर दो ऐसे कैसे टवल करतें? ऐसे कैसे हो सकता है कि कलीशिया सीधा 20,000 से सीधा 40,000 हो जाए, ऐसे कैसी हो सकता है और मुझे मालूम था कि वोक भो के आया हूँ जो मैने पहले कभी नहीं बोया मैं वोक करके आयाँ, उतनी प्रेयर करके आ mins जितनी मैने पहले कभी नहीं की मुझे मालूम है मुझे इतना result मिलेगा जैसे मैंने पहले कभी नहीं देखा और लोगों को लगतातार साथ शायद बड़ी meeting कारण कि ऐसे पास्टर भी हैं जो 10-10 साल प्रार्थ में करते रहते हैं कि हाई परमेशो मेरी कलीस्या कब बढ़ेगी तो कब लोगों को ले के आएगा कब रूहों को बचाएगा लेकिन कभी नहीं बोते कभी प्रेयर में नहीं जाते कभी फास्टिंग में नहीं जाते अपना हाट परमेशो के लिए कभी नहीं खोलते हैं जब यह चर्च बन रही थी साथ-साथ मैं दूसरी चर्चों को भी सपोर्ट कर रहा था अभी भी कर रहा हूं आप समझ रहें मेरी बात को क्यों क्यों कि जब हम अगर हम बोएंगे तो हम क्या करेंगे और हम अगर हम ऐसा बीज किते प्रोबलम है किप रॉक्फंगा गीह हैं अब किते प्रॉबलम वाइबल में यसवусаक नीचे श्राप के नीचे बाइबल कहती है जो मेरा इंकार करेगा मैं उसका इनकार करूंगा मैं विए अपने पिता के दूतों के सामने बोल दूगा कि यह मेरा बेटा या बेटी नहीं मैं इसको जानता तक नहीं, इसका मतलब वो नरक कादिकारी है, सोरक कादिकारी नहीं, वो कर्स के नीचे है, वो श्राब के नीचे, इसका मतलब परमेशो को मालूम था कि पत्रस श्राब के नीचे है, जब तक ये आंगीकार नहीं करेगा दुबारा से, और जब तक ये वो कान नहीं करेगा जिस कान के साथ blessing मिलती और पतरस्त को बुला के परमेश्वर ने का तु प्यार करता है मुझसे हाँ मेरे मेमनों को चरा फिर पुचा मुझसे प्यार करता है उसने का हाँ मेरे भेडों की रखवाली कर फिर तिस्तिवर सत्मुट मुझसे प्यार करता है उसमें का हाँ प्रभू तु जानता है मैं तु उससे प्यार करता हूँ मेरे भेडों को चरा कलीस्या एक कुश्चन आप अपने आप से करो और मैं भी आप से करता हूँ क्यों परमेश्वर आपको bless करें, क्यूं? क्या reason है? क्या कॉन सी रिश्वत आपने लिये है? या अगर आप bless नहीं होंगे तो परमेश्र का क्या नुकसान होगा? हालेलिया अपने परोस्च से बुछो, बोलो परमेश्र अगर तुझे bless नहीं करें तो तु परमेश्र का क्या नुगसान कर लेगा अगर वो तुझे ब्लेस्ट करें तो तो उसका क्या फाइदा कर लेगा आपनी बात समझ रहे के नहीं अगर वो आपको ब्लेस्ट ना करें कौन सी कोट में उसको घजीट सकते हो किसी कोट में किस कोट में केस करोगे किसी कोट में किसको शिकायद करो किसी को नहीं कौन उससे उपर है कोई भी नहीं तो वो क्यों आपको ब्लेस करें और अगर वो आपको ब्लेस ना करें तो उसका क्या विगाड़ लेंगे हम परमेश्वर ने सिधा सिधा नया नया में उतर दिया उसने कहा अगर तू मुझसे प्यार करता है और तू श्राब से आशिश की और जाना चाहता है तो मेरी मेमनों की रखवाली कर मेरे मेमनों को चरा मेरी भेडों की रखवाली कर मेरी भेडों को चरा यानि तेरी जिंदगी पूरी तरह से सूसमाचार पर डेडिकेट होनी चाहिए समर्पित होनी चाहिए परमेश्वर के राज्य के लिए तेरी जिंदगी होनी चाहिए अगर तू ऐसा करता है अगर तू ऐसा है तो परमेश्वर ने कहा हाँ तो फिर मैं ये जान जाऊंगा कि तो सचमुच मुझसे क्या करता है प्यार करता है अगर तो ये नहीं करेगा तो मैं ये समझ जाऊंगा कि अब की बार भी तो सिरू मुझसे कह रहा है लेकिन तो मुझसे प्यार नहीं करता पहला यहुना पांच एक आयत को स्क्रीन पर देखेंगे जिसका ये विश्वास है कि यिशु ही मसी है वे परमेश्वर से उत्पन हुआ है जो कोई उत्पन करने वाले से प्रेम रखता है वे उससे भी प्रेम रखता है जो उससे उत्पन हुआ हो जब हम परमेश्वर से प्रेम रखते हैं उसकी आज्याओं को मानते हैं तो इसी से हम जानते हैं कि हम परमेश्वर की संतानों से प्रेम रखते हैं वचन कहता है आगे पढ़ेंगे क्योंकि परमेश्वर से प्रेम रखना ये है कि हम उसकी आग्याओं को माने और उसकी आग्याओं कथिन नहीं हालेलिया कहता अगर हम परमेश्वर से प्रेम रखते हैं हम उसकी आग्याओं को क्या करें? माने और उसकी आग्याओं मुश्किल नहीं और परमेश्वर ने कहा अगर तू कहता है कि मैं प्रभू तेरे से प्यार करता हूँ तो परमेश्वर ने कहा अगर तू मुझसे प्यार करता है तो जो कुछ मुझसे पैदा होगा तो उससे भी क्या करेगा प्यार करेगा ऐसा कहने ही हो सकता कोई कोई आपके घर में आए और ये बोले कि मैं आप से तो प्यार करता हूँ पर आपके बच्चों से नफरत करता हूँ मैं आप से तो बहुत प्यार करता हूँ लेकिन आपके वाइब से नफरत करता हूँ मैं आपसे तो बहुत त्यार करता हूँ, लेकिन आपके husband से नफरत करता हूँ, आपके बाप से नफरत करता हूँ, मैं आपसे तो बहुत त्यार करता हूँ, लेकिन मैं आपके बच्चों को देखना भी नहीं चाहता है, ऐसा हो सकता है क्या? परमेश्वर ने का अगर तु मुझसे प्यार करेगा तो तु उससे भी प्यार करेगा जो मुझसे पैदा हुआ है हालेलिया और यही चीज परमेश्वर पत्रस को बता रहे थे कि अगर तु मुझसे प्यार करता है तो तु मेरी भेड़ों को क्या करेगा चराएगा, मेरी भेड़े को क्या करेगा रखवाली करेगा, मेरे मेमनों को क्या करेगा तू चराएगा, यानि तरी जिंदगी जो होगी वो पूरी तरह से मेरी रूहों को बचाने के लिए समर्पित होगी तो तू श्राब से आशिश की और चला आएगा और मैं तुझ पर एक कलीसिया बनाऊंगा हालेलुया आज कितने लोग हैं जिनके लाइव सुसमाचार के लिए समर्पित हैं या हम अपनी अपनी गंगी गाने आयें कि मुझे ये मिल जाए या मुझे वो मिल जाए हालेलुया क्या करने आयें हम चर्च में आज चर्च में आने का मकसद आज ये है कि आप तो एक समुखिक मसलों के उपर प्रेयर कर सकें आप ये समझ सकें कि परमेशर का आत्मा हमारे आसपास क्या कर रहा है और रूहों को बचाने के लिए हमें क्या करना चाहिए और जब यह सब चीजें आप करने लगते हो तो बाइबल कहती है जब तुमेरे धरम और राज्य का खोजी बन जाएगा तो जो तुम मांग रहा है और जो तुम चाहता है तेरे पीछे पढ़कर तुझे मिल जाएगा